हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि common university entrance test CUET UG 2024 इसके बारे में। तो इस एंट्रेंस एग्जाम को आप किस किस स्टूडेंट्स को देना इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। देखिए दोस्तों, इस बार कुछ दिन पहले जो एच एस सेकेंड ईयर का एग्जाम हुआ था और आ, आपने या फिर आपको फैमिली में कोई भी स्टूडेंट्स अगर रिसेंटली एग्जाम दिया था तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए लास्ट ईयर नॉर्मली सभी कॉलेज के लिए ऐसे मैंडेटरी नहीं था, लेकिन सिर्फ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए सी यू टी एग्जाम देना मैंडेटरी था। लेकिन इस बार असम यूनिवर्सिटी के अंडर किसी भी कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, um, कोई भी कॉलेज में, पूरा ऑल बोराक वैली में, तो आपको सी यू टी एग्जाम देना मैंडेटरी है। सी यू टी एग्जाम के बिना आप कोई से भी कॉलेज में एडमिशन लेने नहीं ले सकते हो। कोई भी कोर्स, किसी भी कोर्स के लिए आपको सी यू टी एग्जाम देना मस्ट है। तो देखिए सी यू टी का यही है, सी यू टी का इंटरफेस ऑफिशियल वेबसाइट है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का अभी भी कंफ्यूजन है कि सी यू टी एग्जाम देना मस्ट है या फिर नहीं है, सी यू टी एग्जाम के बिना एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो मैं उन लोगों को बता देना चाहता हूँ कि सी यू टी एग्जाम के बिना आप एडमिशन नहीं ले सकते हो, अभी सी यू टी एग्जाम देना मस्ट है। तो अभी बात है कि इस वीडियो में मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूंगा कि सी यू टी में एग्जाम करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए और कैसे अप्लाई करना है आपको। नेक्स्ट वीडियो में कैसे अप्लाई करना है इसका प्रोसेस भी दिखा दूंगा। अगर आप खुद अप्लाई करना चाहते हो, आपके पास लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप है, सिस्टम है, तो आप कर सकते हो। इसका प्रोसेस भी आपको दिखा दूंगा। और अगर आप, आपके पास सिस्टम नहीं है तो आप रिस्क मत लीजिए, ये बहुत ही स्ट्रिक्टली वेबसाइट है, स्ट्रिक्टली कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, आपको अप्लाई रिजेक्ट भी हो सकता है। और इसमें पेमेंट का भी बात है, अगर पेमेंट नहीं होता तो एक बात है, आप किसी भी साइबर कैफे में जाके भी कर सकते हो। तो मैं फिर भी मैं आपको दिखा दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है और इसका जो फीस के बारे में भी मैं दिखा दूंगा आपको। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ इसका कुछ डिटेल्स। देखिए इसका जो लिंक होगा, लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है। और सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ इसमें इसके जो इंपॉर्टेंट डेट्स है। देखिए इस पोर्टल का इंपॉर्टेंट डेट्स होगा 27 फरवरी से ऑलरेडी स्टार्ट है, ट्वेंटी सेवन फरवरी और ट्वेंटी सिक्स मार्च तक इसका पोर्टल ओपन रहेगा अप टू 11:50 पी एम। तो मुझे लग रहा है कि ये जो लास्ट डेट दिया हुआ है इससे भी डेट और भी एक्सटेंड करेंगे, लेकिन आपको रिस्क नहीं लेना नहीं लेना है, आपको इससे इस डेट से पहले आपको अप्लाई कर लेना है। बाई चांस की बात है, वन परसेंट अगर अपडेट नहीं, डेट एक्सटेंड नहीं हुआ तो ये आपका प्रॉब्लम हो जाएगा। डेट जरूर एक्सटेंड करेंगे क्योंकि इस बार जो सबके लिए मैंडेटरी हो गया है तो स्टूडेंट अभी भी कंफ्यूजन में है कि उन लोगों को करना है या फिर नहीं करना है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और देखिए last date successful transaction twenty six March ही है और करेक्शन भी दिया जाएगा। करेक्शन करने के लिए अगर आपका कुछ गलती हो गया तो ये 28 मार्च टू 29 मार्च तक दिया जाएगा। और इसका जो सिटी ऑफ एग्जामिनेशन ये थर्टी अप्रैल को अनाउंसमेंट किया जाएगा और admit card download होगा मई के सेकेंड वीक में आ जाएगा admit card. Date of examination देख सकते हो फिफ्टीन मई से थर्टी वन मई तक चलेगा और इसका जो आंसर किया जाएगा टू बी अनाउंस लेटर, तो ये अभी भी डेट नहीं दिया हुआ है। तो इसका एग्जाम में इसका अप्लाई का लिंक, ऑफिशियल लिंक भी दिया हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए इस एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो देख सकते हो आप up to three subject, three subject अगर आप थ्री सब्जेक्ट मिनिमम आपको अप्लाई करना है, थ्री सब्जेक्ट करोगे तो आपको वन थाउजेंड वो जनरल के लिए, N C L O B C के लिए, O B C N C L के लिए, ठीक है, एन सी एल यानी कि नॉन क्रीमी लेयर या फिर ई डब्ल्यू एस। अगर आप जनरल कैंडिडेट हो और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके लिए वन, वन हंड्रेड कम होगा, नाइन हंड्रेड देना पड़ेगा। और अगर आप O B C N C L हो, एन सी एल यानी कि नॉन क्रीमी लेयर सेंट्रल O B C अगर आपके पास है तो नाइन हंड्रेड और S C S T P W D and third gender के लिए एट हंड्रेड और सेंटर्स आउटसाइड इंडिया के लिए फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो देखिए फॉर ईच एडिशनल सब्जेक्ट, अगर आप थ्री सब्जेक्ट से ज़्यादा सब्जेक्ट एक, एक भी सब्जेक्ट चूज़ करते हो तो एक सब्जेक्ट के लिए आपको फोर हंड्रेड एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, वो जनरल के लिए। OBC NCL and EWS के लिए three seventy five, S C S T P W D third gender के लिए थ्री फिफ्टी और centres, centres outside in India के लिए एटीन हंड्रेड। तो फीस के बारे में आपको मैंने आपको बता दिया, तभी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इतना है नहीं, तो मैं आपको इसका देखिए यहाँ पे इस लिंक पे लेके चले जाता हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है। तो कैसे अप्लाई करना है इसके लिए मैं एक फ्रेश वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट में, इसका पूरा प्रोसेस दिखा दूंगा कि कैसे आपको फर्स्ट टू लास्ट तक अप्लाई करना है, आपको पेमेंट तक, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना। इस वीडियो में ऐसा कुछ है नहीं बताने वाला, क्योंकि अगर मैं वीडियो बनाऊंगा कि प्रोसेस का तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, तो मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि कैसे अप्लाई करना है। अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि इसी टॉपिक पे ज-, मैं जब भी नया कोई वीडियो बनाऊंगा तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन भी पहुंच जाएगा। Thank you.